आज Nag Panchami का पर्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर एक वर्ष श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को Nag Panchami का त्योहार मनाया जाता है। हिंदू धर्म में Nag Panchami एक प्रमुख त्योहार है और ये पर्व सावन के महीने में मनाया जाता है। सावन का महीना भगवान शिव का सबसे प्रिय माह होता है, जिसमें भगवान शिव और माता पार्वती की विशेष रूप से पूजा आराधना होती है। भगवान शिव के गले में नाग देवता हमेशा लिपटे रहते हैं और नाग भगवान शिव को बहुत ही प्रिय होते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Nag Panchami पर नाग देवता की पूजा उपासना करने पर नाग देवता के साथ भोले भंडारी भी अत्यंत प्रसन्न होते हैं। Nag Panchami के पर्व पर सभी प्रमुख नाग मंदिरों में नाग देवता की पूजा होती है। जिन लोगों की कुंडली में कालसर्प दोष होता है तो इससे मुक्ति पाने के लिए Nag Panchami के दिन उपाय किए जाते हैं। इस बार Nag Panchami में दुर्लभ संयोग बनने जा रहे हैं। देवघर के प्रसिद्ध ज्योतिष पंडित नंदकिशोर मुदगल ने बताया कि आज ही के दिन यानी शुक्रवार को Nag Panchami मनाई जा रही है। इस दिन शिववास के साथ हस्ता नक्षत्र भी रहने वाला है। इसके साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत योग का भी निर्माण हो रहा है। ऐसे में अगर कुछ कार्य आप करते हैं तो नाग देवता बेहद प्रसन्न हो जाएंगे और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा।
घर आकर के अपने घर के मुख्य दरवाजे पर यदि आपको सर्प का भय, स्वप्न में सर्प आ रहा है, तो यदि सर्प का भय है तो अपने घर के दरवाजे पर गोबर का नाग की आकृति को बना दें और बनाने के बाद आप चंदन, अक्षत, फूल, बेलपत्र से नाग को पूजा करें और दोनों तरफ दूध और लावा थोड़ा थोड़ा गिरा करके नाग को अर्पण कर दें। आपके जीवन में या स्वप्न में कभी नाग का दर्शन नहीं होगा। तांबे का नाग आप बनवा लें और किसी शंकर भगवान के मंदिर में जब मंदिर खाली हो, सुनसान हो, तो तांबे के नाग को शंकर भगवान के मंदिर में जाकर के अर्पण कर दें। ध्यान रहे, अर्पण करते समय किसी का नज़र आपके ऊपर नहीं पड़े, कोई आपको रोक टोक नहीं करे। ये दूसरी विधि है।
तो आज के दिन इन उपायों से नाग देवता प्रसन्न होंगे और जीवन में सुख समृद्धि तथा शांति का संचार होगा। local18 के लिए देवघर से परमजीत सिंह की रिपोर्ट। इस वीडियो में दी गई जानकारी पंडित अनुसार है। local18 इसकी पुष्टि नहीं करता है।